Hello everyone, my name is Nikhil and welcome to the channel. आज के video RRB NTPC and railway railway recruitment board NTPC यानी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी, थोड़ा अजीब सा नाम है, लेकिन रेलवे के अंदर जितने भी नॉन टेक्निकल नौकरियां होती हैं उसके ये रिक्रूटमेंट करती है RRB NTPC. पाँच साल के बाद ये फॉर्म निकल रहा है अंडर ग्रेजुएट यानी 12th पास के बच्चों के लिए। ग्रेजुएशन वालों के लिए निकल चुका है, 12th वालों के लिए एक दो दिन पहले निकला। मेरी थोड़ी तबीयत डाउन थी इसलिए वीडियो एक दो दिन आपको बाद में मिल रहा है, बट सारी इन्फॉर्मेशन आज के वीडियो में आपको मिलने वाली है। एक चीज़ मैं पहले बताता हूँ, जिन बच्चों ने फॉर्म भर लिया है कोई बात नहीं, अच्छी बात है। जिन्होंने नहीं भरा है ना, मैं पोस्ट प्रेफरेंस का वीडियो बनाने वाला हूँ और जॉब प्रोफाइल का वीडियो इस वीडियो के बाद आएगा, उसके बाद ही आप फॉर्म भरिएगा। ग्रेजुएशन वाला हो चाहे नॉन ग्रेजुएट वाला हो, आप दोनों में से अगर कोई भी आपने नहीं भरा है तो मत भरिए, एक दो दिन रुक जाइए। पोस्ट प्रेफरेंस वाले मेरी वीडियो देख के भरिएगा, 10-15 मार्क्स कट ऑफ में भी आपके बचेंगे और भी बहुत फ़ायदे मिलेंगे उस वीडियो के बाद आप फॉर्म भरते हो तो। ठीक है, आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चीज़ें देखना शुरू करते हैं। एक इन्फॉर्मेशन और दे दूँ, पोस्ट कम है, साढ़े तीन हज़ार के आसपास है, लेकिन डेफिनेटली पोस्ट इंक्रीज होने वाली है। 9000 10000 तक पोस्ट इंक्रीज होकर के जा सकती है, लेकिन जो मेरा आइडिया है लेके चलिए आप 5000 तक आपकी पोस्ट डेफिनेटली होगी ही होगी बढ़ करके। ठीक है, RRB NTPC अंडर ग्रेजुएशन वालों की पोस्ट कम से कम 5000 तक जाएगी, जो मेरा अंदेशा है। ठीक है, एनटीपीसी के बारे में बात करेंगे। डेट देख लीजिए सबसे पहले तो 20 तारीख को इसका नोटिफिकेशन निकला था वेबसाइट पे, रात में निकला था, तो एक तरीके से आप लेके चलिए 21 को ही निकला था और 21 से ही आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। कब तक? 20 अक्टूबर इस फॉर्म को भरने का आखिरी डेट है, रात में 12 बजे तक। फीस पेमेंट करने के लिए आपको दो दिन एक्स्ट्रा मिला है, 21 तारीख और आपका 22 तारीख। और अगर आपसे फॉर्म भरते हो तो कुछ गलती हो जाती है, आपको कुछ बदलाव करने हैं, चेंजेस करने हैं, तो 23 तारीख के बाद फॉर्म फिर से खुलेगा। हाँ, जो मैं आपको चेंजेस बता रहा हूँ, आपने फॉर्म भर लिया है, आपको लग रहा है कि नहीं सर जो आपने चेंजेस बताए मुझे वहाँ पे प्रेफरेंस में चेंज करने हैं, तो आप 23 तारीख के बाद वो चेंजेस कर भी सकते हो। ठीक है, डेट की बात हो गई। फीस के बारे में आपको पता ही होगा, जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये है, बाकी सारे कैटेगरी के लिए, साथ में वुमेन और ट्रांसजेंडर के लिए भी ढाई सौ रुपये है। और इसके अंदर बड़ी खूबसूरती है, अगर आप फॉर्म भरते हो तो आपको 500 देना है, लेकिन जब आप एग्ज़ाम दे देते हो, अगर आपने दे दिया एग्ज़ाम तो आपको चार सौ रुपये वापस हो जाएंगे, और ढाई सौ वाले जो दे रहे हैं उनको तो पूरा का पूरा ढाई सौ वापस हो जाएगा। पहला पेपर मतलब अटैम्प्ट आप करने पहुंच जाओगे ना एग्जामिनेशन हॉल में, तो भी आपका ये चार सौ रुपये वापस आ जाएगा। एक बात आप ध्यान से सुन लेना, जब भी आप फॉर्म भरवा रहे होगे वहाँ पे एक जगह होगा जहाँ पे आपको बैंक डिटेल डालना है, मतलब पाँच सौ रुपये में से जो चार सौ रुपये आपके वापस आएंगे ना उसी अकाउंट में आएंगे। आप नहीं बताओगे ना, कैफ़े वाला अपना डाल देगा और वो पैसे ले लेगा। तो आप ये गलती बिल्कुल मत करना फॉर्म भरते वक्त। ये भी मत सोचना कि कोई पैसे निकाल लेगा, सब आप डिटेल दे दो उसको, ओटीपी वगैरह नहीं, बैंक की सारी डिटेल उसको दे दो, और ताकि आपको ये चार सौ रुपये आपके वापस आ सकें। ठीक है, एनटीपीसी 2024 की वैकेंसी कितनी आई हुई है, दो आपको बताया था मैंने, 34 45, चार पोस्ट है। चार से ज़्यादा पोस्ट आनी थी, एक्चुअली छः सात आनी थी, लेकिन आई चार ही। आपकी ग्रेजुएशन वालों के अंदर भी दिखा जाता हूँ, देखिए ये पांच पोस्ट ग्रेजुएशन वालों के अंदर थी। ग्रेजुएशन के अंदर 8113 आपकी टोटल आपकी पोस्ट है, और यहाँ पे 3400 आपकी टोटल पोस्ट है। लेकिन ये चार और ये पाँच यानी टोटल नौ आपकी पोस्ट आई है। जो लास्ट नोटिफिकेशन निकला था उसमें तेरह पोस्ट आई थी, टोटल आपकी यहाँ पर निकलनी चाहिए पंद्रह, लेकिन लास्ट टाइम भी तेरह निकली थी और इस बार उससे भी कम नौ आपके टोटल तरीके की वैकेंसीज निकल रही है। बट ये अंडर ग्रेजुएशन वाला वीडियो है, आप कमेंट करोगे तो मैं ग्रेजुएशन वालों के भी ऊपर वीडियो ज़रूर बना दूंगा। तो यहाँ पर अंडर ग्रेजुएशन वालों की जो पोस्ट है आपके सामने आपको दिख रहा है, इतना ही है। और ट्रेन क्लर्क आपको दिख रहा होगा सेवेंटी टू, आप इसको प्रेफरेंस में नंबर वन डाल दो, बस आपकी लुटिया वहीं पे डूब जाएगी, आपका कट ऑफ समझ में आ जाएगा आपको कितना ज़्यादा आने वाला है। तो ये आपका हो गया वैकेंसी। और अच्छे से देखेंगे अभी एलिजिबिलिटी में वैकेंसी के साथ आपका सारा चीज़ें दी गई हैं, वहाँ पर देखेंगे हम लोग। ये आ गया आपका, देखिए यहाँ पर अच्छे से देखते हैं तो ये हमारा ये चार पोस्ट है और जो आपका एज है वो भी आपको सामने दिख जाएगा, अट्ठारह से तैंतीस साल। तीन साल जो आपका कोविड आया था ना उसकी वजह से यहाँ पे एक्स्ट्रा मिलता है। तो आइए अब हम लोग डिटेल में देखते हैं यहाँ पर। हाँ, ये पहला पोस्ट है कमर्शियल कम टिकट क्लर्क। ये इसको मतलब थोड़ा सा घुमाने वाली बातें हैं, मोटा मोटी आपको बता दूं तो ये वाली जो पोस्ट है सबसे अच्छी पोस्ट में से एक है। ये वाला बंदा अच्छी पोजीशन पे भी होता है और जितने भी कमर्शियल एक्टिविटी होती है उसके अंदर इंडल्ज होता है, स्टेशन के अंदर, ट्रेन के अंदर नहीं, ठीक है। ट्रेन के अंदर ट्रेन क्लर्क, ट्रेन क्लर्क लिखा हुआ है ना, यानी देखिए स्टेशन पे दो चीज़ होती है, एक तो ट्रेन आती है, ट्रेन से रिलेटेड एक्टिविटी, दूसरी स्टेशन से रिलेटेड एक्टिविटी। तो स्टेशन वाला आपका ये सारा का सारा पोस्ट ऊपर के तीन स्टेशन वाले हैं, ये एक आपका जो है ये आपका ट्रेन की गतिविधियों से रिलेटेड है। आपको समझ में आया? सारी क्लर्कल ही है। ऊपर का आपका दिखाया जाए तो कमर्शियल जो आता है ये असिस्टेंट बेसिकली होता है कमर्शियल अप्रेंटिस का। ग्रेजुएशन वाली पोस्ट अगर आपने देखी हो तो यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं, कमर्शियल ये है chief commercial cum ticket supervisor, नाम इसका फैंसी कर दिया, ये है कमर्शियल अप्रेंटिस ही आपका। तो कमर्शियल अप्रेंटिस का ये आपका क्लर्क होता है। तो जितनी भी कमर्शियल एक्टिविटी चलती है स्टेशन पे सबका इंचार्ज वो होता है और ये उसके अंडर में होता है। तो ये स्टेशन मास्टर के इक्विवेलेंट वो पोस्ट है और ये भी आपकी ऑलमोस्ट प्रमोशन होकर के वहां पहुंचेगा, तो ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट पोस्ट में से एक है। तो ये बहुत ही खूबसूरत और इंपॉर्टेंट पोस्ट है और सबसे ज़्यादा पोस्ट आपकी इसी के अंदर आई है दो हज़ार बाईस पोस्ट। तो आपकी लेवल थ्री की नौकरी है, क्या सैलरी होती है लेवल थ्री लेवल टू पे? सबसे अच्छी नौकरी इस ट्वेल्थ वालों के लिए तो लेवल थ्री वाली है। लेवल थ्री के अंदर आप मोटा मोटे लेके चलिए फोर्टी टू थाउजेंड आपकी सैलरी मिलेगी। लेवल टू वालों के लिए आपकी थर्टी फाइव थाउजेंड सैलरी मिलेगी। यही मोटा मोटा जो आपका बनता है, ये इनिशियल पे आपका यहाँ पर लिखा हुआ है। मेडिकल स्टैंडर्ड के बारे में आपको बताऊंगा कि इसके अंदर क्या मेडिकल स्टैंडर्ड चाहिए जब आप इनमें से पोस्ट की प्रेफरेंस भरो तो। उम्र का जो यहाँ पे क्राइटेरिया अठारह से तीस साल होता है जनरली, पर तीन तीन साल आपको एक्स्ट्रा मिलकर के अट्ठारह से तैंतीस हो जा रहा है। उम्र की कैलकुलेशन भी आप देख सकते हो यहाँ पे एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस से लोग करेंगे। तो ये बहुत अच्छी बातें हैं यहाँ पे कुछ कुछ, और आपके सामने सारी डिटेल हमने देख ली है। एज का भी क्राइटेरिया देख लिया है, सारे पोस्ट के अंदर एक ही एज का क्राइटेरिया अठारह से तैंतीस साल, थर्टी फोर फोर फाइव आपकी टोटल पोस्ट है। और जो एग्जैक्टली डेट है जिसके बीच में अप्लाई कर सकते हैं वो भी मैं आपको थोड़ी देर में दिखा दूंगा।
पहले फिजिकल क्राइटेरिया देख लेते हैं। एलिजिबिलिटी हमारा स्टार्ट हो चुका है, फिजिकल एलिजिबिलिटी अभी देखेंगे, उसके बाद एज का थोड़ा सा देखेंगे, फिर एजुकेशन देखेंगे। ए थ्री देख लीजिए, जहाँ पर भी ए थ्री लिखा हुआ है ना, यहाँ पर कहाँ लिखा है ए थ्री, हाँ ट्रेन क्लर्क पे लिखा है ए थ्री। इसका मतलब इसके अंदर जो एकदम फिट बंदा है वही अप्लाई कर सकता है। अगर आपकी आंख थोड़ी ख़राब है और आपने ऑपरेशन कराया हुआ था आंख का तो आप नहीं अप्लाई कर सकते, बाकी दोनों में लेकिन अप्लाई कर सकते हो। चश्मा हटाने के लिए लोग ऑपरेशन कराते हैं ना, लासिक बोलते हैं शायद उसको, तो वो आपको कराया होगा तो आप यहाँ पर नहीं अप्लाई कर पाओगे ए थ्री वाले पोस्ट के लिए, ठीक है ना, ट्रेन क्लर्क के लिए। इसके अंदर देख लीजिए आंख की आपकी क्षमता अच्छी होनी चाहिए, छः बाई नौ होना चाहिए। बाकी फिजिकल कोई बहुत क्राइटेरिया नहीं दिया गया, आंखों के ऊपर ही आपका क्राइटेरिया है कि कलर ब्लाइंडनेस वगैरह कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। नीचे आपका थोड़ा सा रिलैक्सेशन है, छः बाई बारह तक है, ऑपरेशन किया होगा तो भी कोई बात नहीं है। और यहाँ पर आपको थोड़ा सा चश्मे वश्मे का कॉम्बिनेशन बना करके आपका आंख अगर दिखता है, चश्मा पहन लो, कॉन्टैक्ट पहन लो, कुछ भी पहन के अगर आपको दिखता है अच्छे से, तो यहाँ पर आप फिजिकली फिट हो, बी टू में भी और सी टू में भी। तो यानी बाकी जितने भी बी टू सी टू हैं इन सब के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। नॉर्मल आँख वाले बंदे भी जिनका आँख थोड़ा बहुत ख़राब है वो भी कर सकते हैं। और इसके अंदर तो जिसकी आँख अच्छी है वही अप्लाई कर पाएगा ए थ्री वाले पोस्ट के अंदर, ठीक है। ये आपका एज का क्राइटेरिया अलग से बताया गया है। हाँ, अगर आप मॉक टेस्ट में इंटरेस्टेड हो, रेलवे का बता रहा हूँ, पाँच साल के बाद नोटिफिकेशन निकला हुआ है, तो मेरी वेबसाइट है Knower Nikhil डॉट इन, जहाँ पे आपको मॉक टेस्ट मात्र निन्यानवे रुपये में क्या मिलने वाला है, प्रीवियस ईयर पेपर यानी पिछले साल के पेपर को आप एज अ मॉक टेस्ट दे सकते हो। देख सकते हो यहाँ पे स्टेज वन के अंदर तीन पेपर यहाँ पर दिए गए हैं, स्टेज टू के अंदर यहाँ पर आपका तीन पेपर दिया गया है और यहाँ पे 41 प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको अलग से दिए गए हैं। ये वाला आपका पेपर फ्री है, आप चाहो तो जाकर के वेबसाइट पर लॉगिन करके फ्री वाला पेपर दे के भी देख सकते हो। Knower Nikhil डॉट इन मेरी वेबसाइट है। आप सेक्शनल वाइज भी दे सकते हो, सेक्शन वाइज भी आप देख सकते हो। साठ आपका सेक्शनल टेस्ट स्टेज वन के लिए, सीबीटी वन के लिए, अट्ठारह आपका सीबीटी टू के लिए पड़ा हुआ है। ओवरऑल मॉक टेस्ट देखा जाए थर्टी फाइव आपका सीबीटी वन और सेवेंटी वन मॉक टेस्ट आपका सीबीटी टू के लिए पड़ा हुआ है। तो मात्र निन्यानवे रुपए में, यही नहीं रेलवे की जितनी भी आपकी वैकेंसी आएगी सबका मॉक टेस्ट खुल जाएगा मात्र निन्यानवे रुपए में। देख सकते हो आप निन्यानवे रुपए में आपको ही खुल जाएगा। अगर आप मेगा पैक पे क्लिक करते हो तो मात्र डेढ़ सौ रुपए में आपको जितनी भी सरकारी नौकरी है देश में सबका मॉक टेस्ट मिल जाएगा। तो Knower Nikhil डॉट इन मेरी वेबसाइट है, आप लोग जरूर एक बार चेकआउट कर लेना। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे आ जाते हैं। एज के बारे में मैंने आपको बता ही दिया था, थोड़ा सा डिटेल और दिखा देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर आपको एग्जैक्ट जो आपका जो डेट है ना कि किस डेट से या पहले आपको पैदा नहीं होना है, वो यहाँ पे कट ऑफ लिखा हुआ है। अठारह से तैंतीस के हिसाब से अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस के लिए लिखा हुआ है, ओ बी सी के लिए लिखा है, एस सी एस टी के लिए लिखा है और आपकी सारे कैटेगरी के लिए यहाँ पर लिखा है, आप देख सकते हो। बाकी आपका ये तैंतीस साल जैसे तो हो ही गया, वो ओ बी सी हो तो तीन साल प्लस यानी छत्तीस साल तक अप्लाई कर सकते हो। बाकी पाँच साल और आपका बढ़ जाएगा जैसे अगर आप एस सी एस टी हो तो। तो इस तरीके से यहाँ पर रिलैक्सेशन ओवर एंड अबव है थर्टी थ्री ईयर्स जितने भी आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका डाउट था, I think मैंने क्लियर कर दिया है।
उसके बाद आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे हम लोग आ जाते हैं। देख लीजिए सारे की सारी पोस्ट की ना एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो एक ही जैसी है, ये दो पोस्ट के अंदर रिक्वायरमेंट एक छोटे से चीज़ की बस एक अलग है, बाकी सबके अंदर आपकी सेम है। इसके अंदर ये दो जो पोस्ट है इसके अंदर टाइपिंग टेस्ट की रिक्वायरमेंट है। टाइपिंग टेस्ट कोई बहुत बड़ा लोग ले लेंगे ऐसा कुछ नहीं है, कोई कट ऑफ निकलेगा ऐसा कुछ नहीं, बस ये लोग टाइपिंग देख लेंगे, हाँ आता है क्या, अच्छा है, बस आपको पास करना है उसको, कोई बहुत आपका इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन तो आपका रिटर्न ही है, और ऊपर की पोस्ट और नीचे की पोस्ट में तो वो भी आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं है। और ये दोनों जो टाइपिंग वाली पोस्ट है ना, इसके अंदर कट ऑफ मस्त कम जाता है, दस पंद्रह नंबर कट ऑफ कम जाता है। मैं जब मैं पोस्ट प्रेफरेंस का वीडियो बनाऊंगा तो उसमें अच्छे से बताऊंगा किस पोस्ट को कितना अप्लाई करना है, किस बच्चे को अप्लाई करना है, अच्छे से समझाऊंगा आपको। बट यहाँ पर समझ लीजिए, अगर आपको टाइपिंग आती है तो इनको प्रेफरेंस में ऊपर रखना है, क्योंकि इसका कट ऑफ दस से पंद्रह नंबर कम आपका आता है। आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लो, सारी पोस्ट का बड़ा सिंपल है। मैं स्क्रीन से हट जाता हूँ एक बार, आप देख लो। यहाँ पे कोई भी 12th पास इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, ट्वेल्थ अपीयरिंग बच्चा फॉर्म को नहीं अप्लाई कर सकता है, ठीक है। ट्वेल्थ अगर आपने किया है, फिजिक्स केमिस्ट्री किया हो, कॉमर्स किया हो, आर्ट्स किया हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सब अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी मीडियम से हो, इंग्लिश मीडियम से हो, आप अप्लाई कर सकते हो, कुछ भी डाउट मत रखिएगा। प्रॉब्लम बस आपको एक ही है यहाँ पे, पचास परसेंट नंबर आपके आने चाहिए ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है। एग्रीगेट आपके होने चाहिए, भले एक दो में आपके कम आए हो कोई फर्क नहीं पड़ता, टोटल मिला करके आपके ज़्यादा होने चाहिए पचास परसेंट से। पचास परसेंट फोर्टी नाइन पॉइंट नाइन nine भी है तो अप्लाई आप नहीं कर पाओगे। एक इसके अंदर कैच है, मान लो आपके ट्वेल्थ में पचास परसेंट से कम रह गए, लेकिन आपने ग्रेजुएशन कर लिया है किसी भी फील्ड में कितने भी परसेंटेज से, तो आप अप्लाई कर पाओगे। तो अपने आप हाईएस्ट डिग्री पे ग्रेजुएशन चुन लेना, तो आपका ये क्राइटेरिया हटा देगा। आपके फिर ट्वेल्थ में थर्टी थ्री आए हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अप्लाई कर पाओगे पचास, अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तो। या फिर आपने ट्वेल्थ के बाद कोई भी डिग्री ले ली है, लेकिन ट्वेल्थ के बाद ली है, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। जरूरी नहीं ग्रेजुएशन ही हो, आपने कुछ और भी कोर्स कर लिया है लेकिन ट्वेल्थ के बाद वो होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर पाओगे। आपने बीटेक वीटेक भी किया है, कुछ भी किया है, आप अप्लाई यहाँ पे कर पाओगे, ठीक है। कोई भी डिग्री हो बिना किसी परसेंटेज के रिक्वायरमेंट के। तो यही है आपका हो गया क्राइटेरिया। कोई भी twelfth pass fifty percent marks, basic criteria यही है। और ग्रेजुएशन हो तो वो भी जरूरत नहीं है। एग्जाम पैटर्न के ऊपर आ जाते हैं, प्रोसेस देख लीजिए। फर्स्ट स्टेज सीबीटी है, उसके बाद सेकंड स्टेज सीबीटी है, सीबीटी वन, सीबीटी टू। इंग्लिश का पेपर इसके अंदर है ही नहीं, इंग्लिश आपका वीक है, कोई टेंशन की बात नहीं है, इंग्लिश का इसके अंदर पेपर ही नहीं है, ना ही ज़रूरत है। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट वाला अगर आपका पोस्ट आपने अप्लाई किया है तो ही आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद मेडिकल, उसके बाद आपकी नौकरी हो जाएगी। वन बाई थ्री नेगेटिव मार्किंग है दोनों ही सीबीटी के अंदर। आइए पैटर्न देख लेते हैं। पैटर्न देख लीजिए आप सारा, पहले पैटर्न से पहले पोस्ट वाइज देख लीजिए। देख लीजिए चार आपका पोस्ट है, पोस्ट जो आपका चार है, चारों का इकट्ठा आपका सीबीटी वन होगा और सीबीटी टू भी आपका इकट्ठा होगा, लेकिन अलग अलग क्यों लिखा हुआ है देखिए।
सबसे पहले सीबीटी वन होगा जिसमें पंद्रह गुना बच्चे लोग सिलेक्ट करने वाले हैं, यानी आपको पचास साठ हज़ार बच्चे सिलेक्ट करेंगे अभी के पोस्ट के हिसाब से। ये आपका कोई भी, जैसे कि आपने क्या प्रेफरेंस में भरा हुआ है कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इसके बाद जो बच्चे सिलेक्ट होंगे ना आगे सीबीटी टू का जो आपका कट ऑफ निकलेगा, वो आप कौन से पोस्ट को अप्लाई किए हुए हो उस पर इतना ज़्यादा फर्क पड़ जाएगा ना कि आप सोच भी नहीं सकते। यहाँ पर तो आपका कम फर्क पड़ रहा था, सीबीटी टू के अंदर तो ज़मीन आसमान का आपको अंतर पड़ जाएगा। तो आप कौन सी पोस्ट को अप्लाई करते हो ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे ज़रूरी है। और ये दो के अंदर टाइपिंग टेस्ट है, बाकी दोनों के अंदर यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट आपका नहीं होने वाला है। वन बाई थ्री नेगेटिव मार्किंग मैंने आपको बता ही दिया था, ठीक है। आइए आ जाते हैं पैटर्न के ऊपर। तो सीबीटी वन के अंदर आप देख लो, मैथ के तीस क्वेश्चन, रीजनिंग के तीस क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस के चालीस क्वेश्चन होंगे। और इसके अंदर आपके तीस तीस मार्क्स का होगा, ये चालीस मार्क्स का होगा। नब्बे मिनट आपको टोटल मिलेगा, कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं, कोई सेक्शनल टाइमिंग नहीं। सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स, साठ मिनट नहीं नब्बे मिनट आपको यहाँ पे मिलेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये सबके लिए अच्छी बात है। तो कट ऑफ इतना ज़्यादा जाता है ना, भगवान हाथ जुड़वा ले, इतना ज़्यादा कट ऑफ जाता है पूछो मत, मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। सीबीटी टू का क्या है आपका सेम टाइप का ही है, पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स, आपका रीजनिंग का पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स, जनरल अवेयरनेस का पचास क्वेश्चन पचास मार्क्स, एक सौ बीस क्वेश्चन एक सौ बीस मार्क्स सॉल्व करने के लिए आपको नब्बे मिनट मिलने वाला है। यही हो गया सीबीटी वन सीबीटी टू। कहीं आपका इंग्लिश का पेपर देने की जरूरत तो आपको है ही नहीं। मॉक टेस्ट मैंने आपको बताया था, आप मेरा ज़रूर ले सकते हो, Knower Nikhil डॉट इन, सब कुछ इसके अंदर जो आपने देखा है ये चीज़ कवर्ड है। तो ये था पैटर्न। इसके बाद आपका बस आपको टेस्ट देना है, आपका टाइपिंग टेस्ट, उसके बाद आपका सिलेक्शन है। टाइपिंग टेस्ट वाला पोस्ट नहीं अप्लाई किया तो कोई बात नहीं, मेगा पैक भी आप मेरा ले सकते हो। किताबों के बारे में बात करते हैं तो देख लीजिए, RRB NTPC के ऊपर लेटेस्ट किताब मैं देखा अठारह सितंबर को लॉन्च हुआ पड़ा है, तो ये बहुत ही अच्छी किताबों में से एक है, थर्ड एडिशन है, हिंदी इंग्लिश दोनों बच्चों के लिए है। मैं दिखा देता हूँ, देखिए आपके सामने, ये हिंदी में भी है इंग्लिश में भी है। अच्छा एक चीज़ और बता दूँ, जो ये पैटर्न आपका था ना, ये ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट उसका भी सीबीटी वन और टू दोनों सेम ही पैटर्न है, पैटर्न के अंदर कोई भी चेंज नहीं है। देखिए आपका पहली बार ऐसा हो रहा है ना कि ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वालों का अलग अलग आपका हो रहा है एग्जाम। पहले क्या होता था, एनटीपीसी का एक नोटिफिकेशन निकलेगा, ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट जो होगा सब इकट्ठा, सीबीटी वन होगा सबके लिए कॉमन, पास कर लेंगे। सीबीटी टू लेवल के वाइज, जैसे कि आपने देखा ना ट्वेल्थ वालों के लिए एक लेवल थ्री की पोस्ट है, लेवल थ्री के लिए एक अलग ही सिंगल एग्जामिनेशन सीबीटी वन के बाद हुआ करता था, बाकी लेवल टू के लिए अलग हुआ करता था। तो जो लेवल थ्री के लिए अप्लाई करते थे ना उनके लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बाकी सबके लिए जो एग्जामिनेशन है वही उनको देना है, अलग से स्पेशल वाला नहीं देना जो हार्ड था। तो सीबीटी टू कई लेवल में बटा होता था, अब वो हटा दिया है, ट्वेल्थ के लिए एक ही सीबीटी टू है और आपका ग्रेजुएशन वालों के लिए एक ही सीबीटी टू है। हाँ, फॉर्म आप भरोगे वहाँ फीस अलग पे करनी है, यहाँ फीस अलग पे करनी है, ये घाटा है, पहले एक ही फीस में काम हो जाया करता था, ठीक है। तो ये वाला आपका डाउट क्लियर किया मैंने। और किताबों के बाद मैं ये बात मैंने इसलिए बोला क्योंकि अगर आप एक किताब परचेस कर लेते हो तो दोनों में जगह आपका वो काम आ जाएगा। तो ये किताब है जिसको आप परचेस करते हो तो ये अंडर ग्रेजुएशन वालों के लिए है।
इसके अंदर आपके प्रीवियस ईयर के पेपर भी दिए हैं और सब कुछ आपको सिलेबस भी दिया गया है। खैर अंडर ग्रेजुएशन के ग्रेजुएशन का कोई इसके अंदर बात नहीं है, सबके लिए कॉमन किताब है, कोई भी परचेस कर सकता है। बहुत अच्छी किताबों में से आपका ये एक है हिंदी इसका, क्योंकि लास्ट टाइम भी मैं इसका किताब रिकमेंड किया था आपको 2019 में भी, आप वीडियो चला करके देख लेना Knower Nikhil NTPC 2019, तो आपको मिल जाएगा वो। तो ये वाला किताब मैं तब भी रिकमेंड किया था, उनका नया उस वक्त किताब निकला हुआ था। तो 2019 का हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, आप चाहो तो कोई भी परचेस कर सकते हो। प्रैक्टिस करने के लिए भी इंग्लिश में भी है आपका, सॉरी वो हिंदी था और ये आपका इंग्लिश में भी है, आप दोनों में से कोई परचेस कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बहुत अच्छी किताबों में से एक है, ठीक है। ये सिंगल सिंगल किताब भी यहाँ पर है हमारे पास, अगर आपको सिंगल सिंगल किताब से पढ़ाई करनी है, गाइड नहीं चाहिए तो देख लीजिए। शॉर्टकट इन रीजनिंग परचेस कर लीजिएगा। अगर आपका रुझान रेलवे में है और एसएससी में है तो बैंकिंग की तरफ भी रुझान है तो आप ये वाला परचेस करिएगा। और आपका क्वांट की बात करें तो ये किताब से अच्छी किताब मार्केट में अवेलेबल है नहीं। फास्टर अर्थमेटिक रेलवे और एसएससी के लिए रामबाण किताब है, आंख बंद करके परचेस करो, कोई बात बोलने की जरूरत ही नहीं है इसके ऊपर। स्टैटिक पोर्शन के लिए भी लूसेंट जनरल नॉलेज आंख बंद करके परचेस करो, कुछ भी और सोचने की जरूरत नहीं है आपको इसके अंदर। इंग्लिश में इसके अंदर है ही नहीं, कोई किताब परचेज मत करना, ठीक है। सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। सिलेबस को देखा जाए तो जो नोटिफिकेशन में सिलेबस दिया गया यही है क्लियरली। आपका जनरल अवेयरनेस सबसे बड़ा टॉपिक भी है, इसलिए सबसे बड़ा सिलेबस भी है। इसके अंदर हर टॉपिक से एक एक दो दो क्वेश्चन आते हैं। पूरी एक स्ट्रेटजी वीडियो भी मैं लेके आने वाला हूँ एनटीपीसी के लिए। लास्ट टाइम भी लेके आया था, ऑलमोस्ट वन मिलियन व्यू था उसके ऊपर। इस बार भी आप लोग वीडियो को प्यार दीजिएगा, स्ट्रेटजी वीडियो में बेहतरीन लेके आने वाला हूँ। सिलेबस आपके सामने है। कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं। कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए कट ऑफ जो इसके अंदर है वो आरआरबी के हिसाब से आता है। आपके आरआरबी के हिसाब से इसके अंदर पोस्ट बटा हुआ है। अप्लाई करते वक्त हो सकता है आपके आरआरबी में ट्रेन क्लर्क की पोस्ट ना हो जहां से अप्लाई आप कर रहे होगे, लेकिन दूसरी हो जो आपको अप्लाई करनी है। तो हर एक पोस्ट, हर एक आरआरबी का अपना अलग अलग कट ऑफ है। रेंज मैं आपको बता देता हूं, सत्तर नंबर से लेकर के 96, 97 तक कट ऑफ है। सौ में से बोल रहा हूं 96 कट ऑफ है। बैंगलोर का मैंने देखा था 96 कट ऑफ था। तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा इसके अंदर वेरी करता है, इसलिए आपको क्या अप्लाई किया हो क्या नहीं अप्लाई किया हो इस पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है ये चीज़ें, ठीक है। तो कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। कट ऑफ मैंने आपको आइडिया दे दिया रेंज का कि सत्तर से लेकर के 95, 96 तक आपका कट ऑफ जाता है। तो आज के वीडियो में इतना ही था, सब कुछ हमने देख लिया इस वीडियो में। कुछ डाउट आएगा भी तो कमेंट करिएगा, मैं उसको क्लियर कर दूंगा। नेक्स्ट वीडियो में एक्चुअली मैं क्लियर करूंगा उसको, कमेंट सेक्शन में रिप्लाई ना करके दिखाऊंगा कमेंट और उसके आंसर भी करूंगा आपको, ठीक है। तो बस यही था आज के वीडियो में। जो भी एंड तक देखा है आप सभी को स्पेशल धन्यवाद है। फॉर्म को जरूर भरें और तैयारी भी स्टार्ट।